हेलो दोस्तों, आप सभी का क्लिक computer में स्वागत है। दोस्तों आज computer में सीखेंगे Excel. जी हाँ दोस्तों, Excel Kya hai, Excel में कैसे काम होता है और उसके फिगर के बारे में जानेंगे। तो आज दोस्तों पहले हम Excel को ओपन करते हैं। तो आपको पता है दोस्तों, स्टार्ट बटन पे जाना है, फिर ऑल ऐप्स पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है Microsoft Office. Okay, Microsoft Office मिल गया, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे पे आपको मिलता है माइक्रोसॉफ्ट Excel 2010। ठीक है, इस पर माउस से क्लिक कर दीजिएगा, या आपको सर्च करना है तो यहाँ पे भी आप सर्च कर सकते हैं, ई एक्स सी ई एल लिखिएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाता है Excel का एप्लीकेशन। यहाँ पे माउस क्लिक करेंगे, ओपन हो जाता है। दोस्तों जैसे हम Excel ओपन करते हैं तो उसका फिगर इस तरह से दिखता है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों आपको मैं बताने वाला हूँ कि Excel का जो फिगर है और इसमें बहुत सारे ऐसे नाम होते हैं, लाइन होते हैं, उसे किस नाम से जाना जाता है उसे आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। और साथ में आपको बहुत सारा जो बेसिक नॉलेज होता है Excel में वो भी आपको यहाँ पे जानकारी मिलने वाला दोस्तों। तो आइए दोस्तों बिना देर किए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों Excel का सबसे ऊपर का जो ये लाइन है, ठीक है, इस लाइन को हम टाइटल बार कहते हैं। ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट Excel का नाम दिया हुआ रहता है, इसलिए इस लाइन को हम टाइटल बार के नाम से जानते हैं। और इसी टाइटल बार के राइट हैंड साइड में देखिएगा यहाँ कोने पर तो एक साइन है माइनस का। ठीक है दोस्तों, इसे हम मिनिमाइज बटन कहते हैं। जैसे हम मिनिमाइज पर क्लिक करते हैं तो ये जो Excel का एप्लीकेशन है वो टास्क बार पे यहाँ पे आ जाता है। ठीक है, और आप यहाँ से फिर से ओपन करना चाहेंगे तो बस क्लिक कीजिएगा, ये ओपन हो जाता है। यहीं पर मिनिमाइज का जस्ट बगल में देखिएगा तो एक और एक साइन है जिसका नाम है रिस्टोर डाउन। ठीक है दोस्तों, इस पर माउस से क्लिक करते हैं तो देखिएगा ये जो Excel का एप्लीकेशन है स्क्रीन में छोटा साइज हो गया है। ठीक है, इसे आपको और छोटा करना है, Excel का बॉर्डर लाइन पे आइएगा और यहाँ पे देखिएगा इस तरह का एक साइन आ रहा है। ठीक है, माउस से क्लिक करके इसे आप इस तरह से और छोटा साइज कर सकते हैं। ठीक है, अब कोना में भी रख के इसे इस तरह से छोटा, एकदम बिल्कुल छोटा कर सकते हैं। इस तरह से आप छोटा साइज करके Excel का फाइल को रख सकते हैं। और इसे फिर बड़ा भी करना होगा तो इसी कोना पे जाना है, ये वाला साइन जब आता है माउस को क्लिक करके इसे फिर से दोबारा बड़ा साइज कर सकते हैं। टाइटल बार में माउस को रख के आप इस एप्लीकेशन को स्क्रीन में इधर उधर मूव करा सकते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों अब इसे फिर से हमें बड़ा साइज करना है, यानी कि मैक्सिमाइज करना है, तो आपको इसी बटन पे जाना है। ठीक है, अब इसका नाम हो गया मैक्सिमाइज। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर माउस से क्लिक करेंगे या फिर से फुल स्क्रीन हो गया है। अब यहीं पर एक और साइन है जिसका नाम है क्लोज बटन। ठीक है, यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो Excel का एप्लीकेशन क्लोज हो जाता है।
टाइटल बार के नीचे के लाइन को हम मेनू बार या टैब्स कहते हैं। जैसे कि ये होम टैब्स हैं और ये इंसर्ट टैब्स हैं और ये पेज लेआउट टैब्स हैं। हर एक मेनू में बहुत सारे कमांड्स और ऑप्शन दिए हुए रहते हैं। जैसे होम पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे कमांड्स और ऑप्शन दिए हुए हैं। और इस लाइन को हम रिबन टैब्स कहते हैं और इस रिबन टैब को हम हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे आना है। आप देख रहे हैं यहाँ पे एक साइन है, यहाँ पर माउस से बस क्लिक कर देना है तो ये रिबन टैब हाइड हो जाता है। फिर से इसी साइन पे आना है और माउस से एक बार क्लिक कर देना है तो फिर से ये शो करने लगता है। इस रिबन टैब को हाइड और अनहाइड करने का एक और तरीका है। बस आपको क्या करना है, टैब्स बटन पे जाना है और माउस से डबल क्लिक कर देना है तो इस तरह से हाइड हो जाता है। फिर से इसे शो कराना है तो टैब बटन पे ही रख के माउस से डबल क्लिक कर देना है तो फिर ये शो करने लगता है। अब इस रिबन टैब के नीचे में यहाँ पे एक बॉक्स देख रहे हैं, ठीक है, इसे हम नेम बॉक्स कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं रो और कॉलम्स हैं, ठीक है, और एक छोटा-छोटा बॉक्स है। तो इस बॉक्स को हम सेल कहते हैं। तो इसी सेल का नाम को हम नेम बॉक्स में देख सकते हैं। जैसे कि ये सेल कौन सा कॉलम में है, जैसे कि ये एफ कॉलम पे है, ठीक है, और फाइव रो में है, तो इसे हम नेम बॉक्स में देख सकते हैं। और यहीं पर एक और एक लंबा सा बॉक्स, इसे हम फार्मूला बार कहते हैं। सीट में हम जो भी टाइप करेंगे उसे हम देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम टाइप कर रहे हैं तो वहाँ पे देख सकते हैं। कोई फार्मूला भी हम टाइप करेंगे तो हम उसे यहाँ पे देख सकते हैं। इसके नीचे में ये जो लाइन है, जैसे ए बी सी डी, ये कॉलम्स के नाम हैं। जैसे ये A column, B column, C column, ये सब कॉलम के नाम हैं। इस तरह आप देख रहे हैं वन टू थ्री फोर, इस तरह सीरियल नंबर दिया हुआ है, ये रो कहलाता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं छोटा सा खाली बॉक्स है, इस पर माउस से क्लिक करेंगे तो पूरा सीट को सेलेक्ट कर देता है। दोस्तों ये जो सीट है और यहाँ पे बहुत सारे लाइनिंग रो और कॉलम का लाइन दिया हुआ है, इसे हम ग्रिड लाइन कहते हैं। कुछ भी डाटा यहाँ पे टाइप करके उसे आप प्रिंट निकालना चाहेंगे तो ये प्रिंट में ये ग्रिड लाइन नहीं आता है, इसलिए आपको क्या करना होगा, इसको अलग से आपको बॉर्डर लाइन देना होता है। तो आप जहाँ तक डाटा टाइप किए वहाँ तक पूरा सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बॉर्डर का, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जाके आप बॉर्डर का लाइन दे सकते हैं। बटन पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे ऑल बॉर्डर्स पे माउस से क्लिक करना है। यहाँ पे बॉर्डर आ गया। अब जब प्रिंट करेंगे तो ये बॉर्डर लाइन प्रिंट में आएगा। इसके बाद नीचे में आते हैं दोस्त, यहाँ पे देख रहे हैं सीट वन सीट टू, तो आप यहाँ पे सीट आप बढ़ा घटा सकते हैं। अब यहाँ पे दो सीट दिखा रहा है, यदि आपको और एक सीट बढ़ाना है तो यहाँ पे एक, एक ऑप्शन है, इस पर माउस से क्लिक करेंगे तो एक सीट और बढ़ जाता है। तो आप जितना सीट बढ़ाना चाहेंगे यहाँ पे क्लिक करते रहेंगे तो सीट बढ़ते जाता है। उसके बाद इस सीट को यदि आपको डिलीट करना है तो यहीं पर माउस का पॉइंटर रख के राइट क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिल रहा है, माउस का लेफ्ट क्लिक करके आप उस सीट को डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद इस सीट का नाम चेंज करना हो तो माउस का राइट क्लिक करना है, यहाँ पे देखते हैं रीनेम, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप नाम लिख सकते हैं।
इस तरह से टाइप कर दीजिएगा। टैब्स का कलर चेंज करना हो तो यहाँ पर राइट क्लिक करना है। यहाँ पे देखिएगा टैब्स कलर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप कोई भी रंग से उस टैब्स को कलर करके रख सकते हैं इस तरह से। इस टैब्स को यदि आपको मूव करना है और इसे सीट वन के बगल में ले जाना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर माउस का राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है मूव और कॉपी, ठीक है। इस पर माउस से क्लिक करना है तो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको मूव करके कहाँ ले जाना है, तो सीट वन के बगल में। तो इस सेलेक्ट करके ओके बटन दबा देने से ये जो सीट था वो सीट वन के बगल में आ गया है। फिर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपको और एक ऑप्शन मिल रहा है हाइड करने का, मतलब इसे आप हाइड करके रख सकते हैं सीट को। तो हाइड बटन पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ से हाइड हो गया। अब उसे फिर से आपको अनहाइड करना है तो कोई भी सीट में रख के माउस का राइट क्लिक करना है और यहीं पे देखिएगा अनहाइड का ऑप्शन आ गया। इस पर माउस से क्लिक करेंगे, जो भी सीट का नाम है उस पर क्लिक करके ओके बटन दबा देंगे, फिर से ये यहाँ पे आ गया है। किसी सीट को हम पासवर्ड डाल के लॉक करना चाहेंगे तो उस सीट पे जाना है और माउस का राइट क्लिक करेंगे और यहीं पे आपको मिलता है प्रोटेक्ट सीट, ओके, इस पर माउस से क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये डायलॉग बॉक्स आता है, यहाँ पे आपको पासवर्ड डाल देना है। डाल दिए, ओके बटन पे दबा देते हैं। फिर एक बार री इंटर करना है पासवर्ड को और ओके कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ भी टाइपिंग करेंगे तो ये टाइपिंग नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे अगर कोई चीज़ लिखा हुआ रहता है उसको हम डिलीट करते हैं, डिलीट भी नहीं होता, यानी कि ये पूरी तरह से लॉक हो गया है, ठीक है दोस्तों। अब इसे लॉक को हटाना भी दोस्तों तो क्या करना है आपको, फिर से यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए अब अनप्रोटेक्ट सीट का नाम से यहाँ ऑप्शन आ गया है, इस पर माउस से क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आप पासवर्ड डाले थे उसे आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद ओके बटन दबा देते हैं। अब ये अनप्रोटेक्ट हो गया। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं। इस तरह से सीट को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। एक्सेल में रोज़ और कॉलम्स कितने होते हैं और लास्ट रो और कॉलम में जाने के लिए हमें क्या करना है, इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, कोई भी सेल पर माउस का पॉइंटर रखना है। उसके बाद यदि हमें लास्ट रो पे जाना है उसके लिए हमें क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल और एरो की का डाउन एरो को प्रेस कर देना है, तो हम लास्ट रो पे आ जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट रो और रो कितने होते हैं वो भी आप देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर इतना रो है एक्सेल में। अब हमें फिर से फर्स्ट रो में जाना है तो फिर से आपको क्या करना है, कंट्रोल बटन दबाना है और एरो की का अप एरो बटन को दबा देना है, तो हम फिर से फर्स्ट रो पे आ गए हैं। इसी प्रकार से हमें लास्ट कॉलम पे जाना है तो कंट्रोल और राइट एरो बटन को दबा देते हैं, लास्ट कॉलम पे आ गए हैं और यहाँ पे आप लास्ट कॉलम का नाम आप देख रहे हैं एक्स एफ डी, फिर से हमें फर्स्ट कॉलम पे आना हो तो फिर से आपको क्या करना है, कंट्रोल और लेफ्ट एरो बटन को दबा देना है। तो हम यहाँ पे फर्स्ट रो और कॉलम पे आ गए हैं। दोस्तों मैं आपको एक और आसान तरीका बताता हूँ जिससे आप जान सकते हैं कि आपका सीट में रोस और कॉलम्स कितने हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे आना होगा, ठीक है, इस सेलेक्ट वाला बटन पे आना होगा। यहाँ पर माउस का लेफ्ट क्लिक को दबा के रखना है। तो जैसे आप दबा के रखते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे देख रहे हैं रोज़ और कॉलम्स दिया हुआ है, ठीक है, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रोज़ हैं। उसके बाद कॉलम यहाँ पर आप देख सकते हैं सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम्स हैं। सेल में एक डाटा टाइप किया हुआ है और ये जो सेल है डी कॉलम पे है और सिक्स रो में है। और यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो डाटा है यह डी कॉलम पे है, लेकिन इसका कुछ लेटर ई पे भी आ गया है, लेकिन ये जो लेटर ई पे दिख रहा है ये ई पे नहीं है, ठीक है। यदि आप यहाँ पे रख के आप डिलीट बटन दबाते हैं तो डिलीट नहीं होगा, क्योंकि हम इसे टाइप किए हैं डी कॉलम के सेल के अंदर में, ठीक है दोस्तों। तो क्या करना होगा आपको, इस कॉलम का साइज को बड़ा कर देना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, डी कॉलम पे जाना है और यहाँ पर कर्सर रखना है, ठीक है। और इस तरह से काला वाला प्लस का साइन आता है, माउस का लेफ्ट क्लिक को दबा के रखना है। उसके बाद थोड़ा सा इसे इस तरह से खींच देना है तो कॉलम का साइज बड़ा हो जाता है इस प्रकार से। दोस्तों कॉलम का साइज को बड़ा करने का एक और तरीका है। तो करना क्या है, आपको डी कॉलम के यहाँ पे आपको माउस का पॉइंटर रखना है, यानी कि कर्सर रखना है और माउस का लेफ्ट क्लिक को जल्दी जल्दी में दो बार डबल क्लिक कर देना है। तो ऑटोमेटिक जितना डाटा टाइप किए थे उतना कॉलम का साइज बड़ा हो जाता है। Excel के नीचे में यहाँ पे दाहिने साइड में जूम का ऑप्शन दिया हुआ है और यहाँ से हम सीट का जूम साइज को बढ़ा और घटा सकते हैं। Excel सीट का जूम हम 400 परसेंट तक बढ़ा के रख सकते हैं और इसे हम 10 परसेंट तक कम करके रख सकते हैं। और जब भी हम Excel में काम करते हैं तो हम 100 परसेंट या उसके आसपास परसेंट में रख के काम करते हैं। और यहीं पे देखिएगा आपको और भी ऑप्शन मिल रहा है, ये सीट का व्यू का ऑप्शन है और अभी ये जो सीट है नॉर्मल व्यू में है। अब यहीं पे देखते हैं एक व्यू का ऑप्शन है जिसका नाम है पेज लेआउट। इस पर माउस से क्लिक करते हैं तो देखिएगा आपका सीट इस प्रकार से अलग-अलग में डिवाइड हो जाता है। अब इसे फिर से नॉर्मल व्यू में करना है तो यहीं पे आके नॉर्मल ऑप्शन पर माउस से क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ये सीट नॉर्मल व्यू में हो गया है। Excel में इस तरह से डाटा टाइप करना होता है और कभी-कभी डाटा बहुत बड़ा होता है, 50, 60, 100, 200 डाटा टाइप करना पड़ता है और वहाँ पर हमें सीरियल नंबर भी टाइप करना होता है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बहुत आसान तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप सीरियल नंबर टाइप कर सकते हैं।
यहाँ पे वन लिखेंगे और नीचे टू लिख देते हैं और दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे दाहिने कोने पर देखिएगा एक काला रंग का एक पॉइंट आ गया है, ठीक है। इस पर माउस का पॉइंटर ले जाना है और यहाँ पे देख रहे हैं माउस का पॉइंटर भी काला रंग का प्लस साइन में हो गया है। उसके बाद क्या करना है, आपको माउस का लेफ्ट बटन को दबा के रखना है और नीचे की तरफ इस तरह से ड्रैगिंग करते जाना है। अब जितना ड्रैगिंग नीचे की तरफ करते जाएंगे सीरियल नंबर टाइप होते जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसका एक और तरीका बताता हूँ दोस्तों। यहाँ पे रखेंगे, वन लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, फिर सेलेक्ट करेंगे या उसके बाद यहाँ पे काला वाला पॉइंट पे जाएंगे, माउस का लेफ्ट क्लिक को दबा के रखेंगे और नीचे की तरफ ऐसा ड्रैगिंग करेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं वन वन ही टाइप हो रहा है, लेकिन नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, ठीक है। इस पर माउस से क्लिक करना है। क्लिक जैसे करते हैं यहाँ पे भी एक फिल सीरीज का एक ऑप्शन मिल रहा है, उस पर माउस से क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे सीरियल नंबर टाइप हो जाता है। दोस्तों हम टेबल भी बहुत आसान तरीका से बना सकते हैं। जैसे टू का टेबल बनाना है तो टू टाइप करेंगे और नीचे फोर टाइप करेंगे। उसके बाद दोनों को सेट करेंगे, फिर से वो काला वाला पॉइंट पे जाएंगे और माउस का पॉइंटर वहाँ पे रखेंगे और लेफ्ट बटन को दबा के इस तरह से नीचे ड्रैग करेंगे तो देखिए ये टू का टेबल इस तरह से बन गया है। टेबल हम यहाँ पे और भी बना सकते हैं। मान लीजिए आपको बहुत सारा टेबल बनाना है एक ही बार में, तो करना क्या है, पहले आपको सीरियल नंबर टाइप कर लेना है। जैसे हम यहाँ पे सीरियल नंबर टाइप कर दिए हैं और यहाँ पे टू का भी टेबल बना लिए हैं, तो दोनों को सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से। उसके बाद नीचे पे जो काला वाला पॉइंट पे है वहाँ पर माउस का पॉइंटर ले जाना है। उसके बाद लेफ्ट क्लिक को दबा के इस प्रकार से ड्रैग करते जाना है। आप जितना ड्रैग करेंगे उतना का टेबल बनते जाएगा। Excel में और भी है जो जिसे आपको जाना चाहिए दोस्तों, जैसे कि हम संडे मंडे ऐसा टाइप करना है, पे हम लिखते हैं Sunday, S U N D A Y, Sunday लिखें और फिर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, फिर वही काला वाला पॉइंट पे जाके नीचे की तरफ ऐसे ड्रैग करेंगे तो देखिएगा संडे मंडे ट्यूसडे अपने आप यहाँ पे टाइप हो जाता है। उसी प्रकार मंथ का भी नाम कर सकते हैं, जैसे हम जन लिख दें शॉर्ट में, तो देखिएगा इससे भी, तो इसे भी वैसा ही करना है, यहाँ पॉइंट पे रखना है, नीचे की तरफ से ड्रैगिंग करेंगे तो ये जनवरी फरवरी सबसे मंथ का नाम आ जाता है। आप इस तरह भी ड्रैग करेंगे तो इधर भी आपका ये टाइप होने लगता है। अब कोई भी डाटा को यदि आपको सीट में इधर उधर मूव करना है तो पहले सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ये जो बॉर्डर लाइन है वहाँ पर कर्सर का पॉइंटर रखना है, उसके बाद पकड़ के आप इसे कहीं भी मूव कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरह से मैं computer से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक।